हाय दोस्तों, जैसे मैंने आप लोग को बताया था कि मैं सात को और आठ को वीडियो नहीं बना पाऊँगी क्योंकि मैं हैदराबाद जा रही हूँ सात तारीख को तो मैं आठ तारीख को पहुँचूँगी घर के। तो मैं बताना चाहती हूँ कि मेरा जर्नी कैसा रहा। तो मेरा घर से स्टार्टिंग हुआ, मैं घर से निकली साढ़े बारह बजे। तो घर से निकलना बहुत मुश्किल था क्योंकि मम्मी के साथ एक महीना पूरा समय बिताए और मम्मी मेरे पास हैदराबाद आई थी। यहाँ पर बीस दिन, पच्चीस दिन रही, उसके बाद जब मैं घर छोड़ने गई मम्मी को तो मैं एक महीना रही। तो करीब दो महीना हम लोग मम्मी मम्मी और मैं साथ में रहे। तो उसके बाद आना बहुत मुश्किल था, मम्मी बहुत रो रही थी। एक तो आप लोग को बताया मैंने चार जुलाई 2023 को मेरा जॉब चला गया था, वो सब का टेंशन और फिर मम्मी मैं जा रही हूँ और कैसे, कहाँ से, किस तरह से मतलब बहुत मुश्किल होता है ना फिर से जॉब ढूंढना, वो सबको ना, उसको मम्मी को बहुत चिंता था, बहुत रोई। अब क्या करें, फिर भी तो आना है ना, मैं उस तरह से आ गई। फिर मेरा भाई मुझे बस स्टॉप तक से छोड़ने आया। फिर उसके बाद मैंने दुर्ग के लिए बस लिया और मैं करीबन चार बजे दुर्ग पहुँची और फिर वहाँ से मेरा बोर्डिंग था चंदूलाल चंद्राकर हॉस्पिटल के पास से मेरा हैदराबाद आने के लिए बोर्डिंग था दूसरा बस। और बस में मैंने कभी ट्रैवल नहीं किया था, हमेशा मैं ट्रेन में जाती थी, मगर इस बार मैंने बस से ट्रैवल किया क्योंकि मुझे हैदराबाद आना था और काम भी ढूंढना सब कुछ बहुत ज़रूरी था, सब कुछ करना। तो इस तरह से मैं आई और वहाँ से चंदूलाल चंद्राकर के पास मैं पाँच बजे करीब पहुँच गई। तो मैं वहाँ से दुर्ग से ऑटो लेके चंदूलाल चंद्राकर हॉस्पिटल के पास मैं पहुँची। दुर्ग रोड में होता है रायपुर रोड में होता है वो। और फिर मैं वहाँ जब खड़ी थी तो बस आई साढ़े पाँच बजे, टाइम पे आ गई बस भी। उसके बाद हम बस में जब गई तो मेरे को देख के, बस का कंडीशन देख के ही मेरे को इतना अजीब सा लग रहा था, बदबू आ रही थी बस में। जो स्लीपर क्लास का है बस वो बिल्कुल स्लीपर था और जो बिस्तर बिछाया हुआ था चादर वगैरह वो भी बहुत गंदा था। और मैंने नॉन एसी में बुक किया था टिकट क्योंकि आ, हमारे तरफ बारिश हो रही थी तो ठंडा था मौसम, तो मैंने इसलिए नॉन एसी में कर लिया था और मैं जानती भी नहीं थी कैसा क्या होता है। तो मेरा जो आ, बिल्कुल अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा बस का, हैंड्स ट्रैवल में किया था और इतना बहुत ही ख़राब मैनेजमेंट था। आ, मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जैसे मैं वहाँ बस में चढ़ी देख के ही कंडीशन बस का ड्राइवर लोग को देख के ही मुझे बहुत अजीब सा लगा, क्योंकि ड्राइवर तो अच्छे थे मगर आ, उनका कंडीशन जो देख के आ, मतलब जो लोगों से बात करने का तरीका होता है ना, बहुत बार कई बार आ, एक लड़का को रखा था वो बहुत बदतमीजी से, मतलब थोड़ा अजीब से बात कर रहा था, थोड़ा अजीब से बहुत ख़राब रीति से बात कर रहा था। जैसे मैं चढ़ी तो बहुत सारे लड़के लोग थे और कोई भी लड़कियां नहीं थी, तो मुझे बहुत डर भी लग रहा था कैसे क्या होगा करके। चढ़ तो गई मगर अब मेरे पास कोई ऑप्शन भी नहीं था। फिर कंडक्टर, मेरा नौ नंबर का सीट था, कंडक्टर ने बोला आप तीन नंबर में बैठ जाओ करके मैं तीन नंबर में बैठ गई उनके पास। तो थोड़ा दस दस मिनट चला चला, उसके बाद में हमारा बस ख़राब हो गया। बस ख़राब होने बस टायर पंचर हो गया। तो टायर पंचर ठीक करने के लिए एक घंटा लगा। फिर जैसे स्टार्ट हुआ राजनांदगांव में कुछ फैमिली बैठी, तब मुझे थोड़ा अच्छा लगा। हाँ मतलब कुछ फैमिली जब आई लेडीज़ लोग तो अच्छा लगा। तो इस तरह से रात भर हमारी जर्नी थी। उसके बाद किसी किसी रेस्टोरेंट में ऐसा रोकते थे नाश्ता वास्ता के लिए, पर बहुत ही गंदा रेस्टोरेंट में रोकते थे वो लोग, जो बहुत आदमी लोग रहते थे। और फिर बाथरूम वगैरह यूज़ करने जाओ तो बहुत ही गंदा होता था। तो मुझे इतना अनकंफर्टेबल हुआ ना, मैं बता नहीं सकती। बहुत ही आ, मेरा ख़राब एक्सपीरियंस रहा बस का और फ़र्स्ट और लास्ट है। अब मैं ज़िंदगी में कभी नहीं करूँगी बस ट्रैवल, क्योंकि मुझे बहुत इतनी बारिश भी हो रही थी मगर फिर भी अंदर में ना कोई फ़ैन चल रहा है, कुछ चल रहा है, कुछ भी मैनेजमेंट बिल्कुल ठीक नहीं था। तो बहुत ही ख़राब रहा मेरा एक्सपीरियंस। और ठंडी था तो खिड़की भी खोलो तो इधर का खिड़की मत खोलो तो उधर का खोलो, मतलब ऐसा रवैया था वहाँ का कंडक्टर का। तो बहुत ही अजीब सा था मेरा जो ट्रैवल था, बहुत ही ख़राब रहा। तो इस तरह से किसी तरह से हम हैदराबाद पहुँचने वाले थे, उससे पहले फिर से टायर पंचर हो गई, तो फिर उन लोगों ने ठीक नहीं कराया, पर नया दूसरा चेंज कर लिया, तो वहाँ से तो जल्दी चल गई। मगर हमारा जो आठ बजे पहुँचने का टाइम था वो आठ बजे ना पहुँच के हम बारह बजे, अराउंड बारह बजे हम पहुँचे हैदराबाद। तो जैसे हैदराबाद पहुँचे उसके बाद मैचल, कोमपल्ली, ये सब तरफ से होते होते आके बोयमपल्ली के पास हमको पैराडाइज में ड्रॉप करना था उनको। मेरा पैराडाइज में ड्रॉपिंग टाइम था, वहाँ मुझे उतर के अब ऑटो लेके मेरा घर आना था। और फिर बोयमपल्ली में जैसे रुके हम, आ, मतलब बोयमपल्ली में पुलिस वालों ने रोक लिया। क्यों? क्योंकि उनको आठ बजे का एंट्री था, मगर वो लोग बारह साढ़े बारह को, मतलब बारह बजे करीब पहुँचे, तो इसलिए चालान काट दिए उन लोगों ने, पुलिस वाले ने। तो वो लोग कैश नहीं ले रहे थे और वो लोग को फ़ोन पे चाहिए था, तो सबको मांग रहे हैं वो लोग हेल्प, कंडक्टर और ड्राइवर लोग, मगर कोई हेल्प नहीं करने के लिए तैयार। तो मैंने कहा चलो ठीक है, मैं आपको आ, मैं हेल्प कर देती हूँ करके मैंने उन पुलिस वालों को पे कर दिया। तो उन लोगों ने, ड्राइवर ने मुझे अपना कैश पैसा दे दिया। तो इस तरह से हमको वो गाड़ी को छोड़ा, तब जाके गाड़ी छोड़ा। फिर उसके बाद हमको पैराडाइज़ में ड्रॉप किया। तो पैराडाइज से फिर मैंने ऑटो लिया, फिर ऑटो लेके मैं अपना घर आई। तो करीब मुझे साढ़े बारह एक बज गया था, पौने एक बज गया था ऐसा मैं घर पहुंचते पहुंचते। फिर घर का कंडीशन इतना ख़राब था मैं बता नहीं सकती, क्योंकि एक महीने से पूरा बंद था, तो धूल मिट्टी पूरा हो गया था। और मैंने सुबह से कुछ भी नहीं खाया था, रोका था सुबह चाय नाश्ते के लिए, बट मुझे कुछ भी खाने का ब्रश व्रश नहीं किया था, कुछ भी खाने का मन नहीं किया, जस्ट जूस लेके पी लिया था थोड़ा सा। फिर उसके बाद मैं घर आई। घर आने का कंडीशन देख के तो इतना थक लग रहा था, ऊपर से इतनी थक गई थी बस का ट्रबल में, रात को अच्छे से नींद नहीं, कुछ नहीं, एकदम ऊपर से इतनी टेंशन थी मेरा जॉब का, तो वो सब चीज़ का टेंशन मेरे जीवन में चल रहा था। तो मैं बिल्कुल भी आ, कुछ भी नहीं खाई थी, ऊपर से शरीर इतना दुर्बल लग रहा था, फिर भी क्या करती, मुझे आके अपना घर को थोड़ा सफाई करना था, झाड़ू पोछा सब कुछ सामान को अरेंज करना था। तो फिर मैं आके थोड़ा बहुत धीरे धीरे करने लगी। फिर मैं खाना तो बनाने की हिम्मत नहीं थी मेरे पास में, तो यहीं घर के पास में थोड़ा दाल चावल मिलता है, तो मैंने एक भैया को बोल के मंगा लिया था। तो वो भैया ने दाल चावल सब्ज़ी ला दिया था, तो उसको ही खा लिया। फिर खा के थोड़ा सफाई वफाई करी। फिर शाम को थोड़ा सा मार्केट चली गई थी मैं, तो मार्केट से थोड़ा सब्जी वब्जी ला लिया, क्योंकि शनिवार के दिन हमारे तरफ मार्केट होता है यहाँ पर। तो मैंने थोड़ा सा सब्जी लाया, क्योंकि अब पैसे सब चीज़ को देखना है ना, क्योंकि मुझे ये पता है कि मेरा जॉब नहीं है, तो मुझे किस तरह से कैसे मैनेज करना है करके, तो मैं थोड़ा थोड़ा सब्जी लाई। बहुत सारा चीज़ और भी लाना चाहती थी, कुछ फ्रूट्स लाना, फल फूल फूल लाना चाहती थी फ्रूट्स, मगर लाने की आ, सोचना पड़ रहा था कि मैं लाऊं या नहीं लाऊं करके, क्योंकि मुझे पूरा महीना चलाना है और वो लोग मुझे कितना दिन के एडवांस देंगे ये भी नहीं पता था। तो इसलिए मैंने थोड़ा सा सब्जी वगैरह लेकर आ गई और इस तरह से मेरा शनिवार का दिन बीत गया। तो मैं बताती हूँ संडे मंडे क्या हुआ मेरे लाइफ में, तो आगे के लिए आप आ, बने रहिए मेरे साथ में, आगे मैं शेयर करती हूँ मेरे साथ क्या हुआ।